Good afternoon dear students. आज हम पढ़ने जा रहे हैं Dyes और उनका Classification. रंगों के बिना देखते हैं हमारी दुनिया क्या है, अधूरी है। Colours play an important role in our lives. तो इन रंगों के विषय में हम जरा जानें कि किस किस्म के ये रंग होते हैं। आप देखते हैं प्रकृति ने अनेक रंग हमें दिए हैं, हरा, लाल, पीला, नीला। अगर सब सफ़ेद होता तो सोचिए, या सब भूरा होता तो क्या होता। तो ये रंग ही हैं जो एक पॉजिटिविटी ऐड करते हैं लाइफ में और बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि इनकी बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज भी होती हैं। तो अब इन रंगों में हम किनको कहेंगे कि वो Dyes हैं? डाई, किन रंगों को डाई कहेंगे? हम जो वस्त्र पहनते हैं, जो हमारे यहाँ फर्नीचर है, हम यूज़ करते हैं लग्जरी के आइटम, चाहे वो हमारा पर्स हो, चाहे बैग्स हो, चाहे लेदर्स के चीज सामान हो, जूते हों, कई किस्म की मेकअप की वस्तुएं हों या खाने की चीजें हों, सभी क्या होती हैं? कलर्ड। उनमें ये रंग चढ़ाया जाता है। कुछ एक तो प्राकृतिक होती हैं, पर ज्यादातर जो है उनके ऊपर ये कलर लगाया जाता है। ये कलर ऐसा, डाई ऐसा जो कि चढ़े तो फिर उतरे ना, टिकाऊ हो। तो क्या होते हैं ये Dyes? Dyes जो हैं वो इस किस्म की हमारे कंपाउंड्स होते हैं जो कि एक सूटेबल कलर दे दें। जिस चीज़ में को हमें रंगना हो उसको जिस रंग से हम रंगना चाहें वो रंग उसे दे दें। सर्वप्रथम टिकाऊ हो, टिके उसमें, और उसके बाद वो ख़राब ना हो, फेड ना हो। तो जब हम डाई के विषय में पढ़ रहे हैं, कलर के विषय में, तो ये कलर आता कैसे है? क्योंकि हम पढ़ चुके हैं इससे पहले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, उसमें यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी। ये जो हमारा विजिबल रीजन है जिसमें कलर दिखता है वो है 400 से 800 नैनोमीटर तक का। अब कोई भी चीज़ है, कोई भी वस्तु, वो काली क्यों दिखती है? क्योंकि वो सारे वेवलेंथ को, जो लाइट वाले वेवलेंथ होते हैं, इनको एब्जॉर्ब कर लेती है। और अगर कोई ऑब्जेक्ट है वो 435 से 480 नैनोमीटर इस एरिया में एब्जॉर्ब करे तो ये ब्लू कलर, इस इस वेवलेंथ का कलर ब्लू होता है विजिबल एरिया में, विजिबल स्पेक्ट्रम में, तो वो हमें प्रतीत होता है येलो, कॉम्प्लीमेंट्री कलर दिखता है। और कई एक तो ऐसे होते हैं कि उनका जो लैम्डा मैक्स वैल्यू आती है वो 400 से नीचे, यानी कि वो विजिबल रेंज से नीचे, उसके बावजूद भी वो कलर्ड दिखते हैं, क्योंकि उसमें कुछ हिस्सा जो है वो विजिबल वाले पोर्शन में फैला हुआ होता है।
तो यूँ कहें कि विजिबल रेंज की जितनी चीजें हैं वो कहीं ना कहीं ढंग से हमें कलर्ड दिखाई देंगी। उनमें से हैं Dyes. क्या है ये Dyes? एक कलर्ड सब्सटेंस जो केमिकली बॉन्ड करता है जिस भी सतह पर उसको डाला जाए, चाहे वो खाने पीने की वस्तु हो, चाहे वो मेकअप की चीज हो, चाहे वो फर्नीचर हो, चाहे वो क्लोथ्स हो, कपड़े या टेक्सटाइल। इस केस में सबसे ज्यादा बात करी जाती है डाई की। हुँ? और चाहे वो हमारी रोज की अप्लायंसेस हों या कुछ ऐसे पदार्थ हों जो डेकोरेशन पीस के फॉर्म में यूज करे जा रहे हों, जैसे कि रंग बिरंगे आर्टिफिशियल फूल हो गए, फर्नीचर फर्निशिंग की कई वस्तुएँ हो गई, ऑल are coloured. तो वो उसमें सतह में कैसे लगते हैं जिसके ऊपर ये डाले जाते हैं, क्या कहेंगे हम इन्हें डाई? क्योंकि ये उसके साथ या तो कोवैलेंट बॉन्ड या हाइड्रोजन बॉन्ड या वीक van der Waals जो फोर्सेस हैं उससे जुड़ते हैं, उसको एक ये परमानेंट कलर देते हैं। ये कलर जो है ऐसा नहीं है कि हम मान लीजिए हमारी हमारा बेड कवर है या हमारा सोफा कवर है, अगर सोफा कवर को ड्राई क्लीन करा जाए या गाड़ी में लगने वाली किस्म किस्म की जो है उसके कुशन्स हैं, अगर उनको ड्राई क्लीन करा जाए या धोया जाए तो रंग नहीं उड़ना चाहिए, तभी उसको हम डाई कहेंगे। Colour not removed by water, soap, sunlight और ड्राई क्लीनिंग। देखें हम पिक्रिक एसिड है, ट्राइनाइट्रोटोलुइन है, दोनों ही येलो होते हैं, तो क्या हम इन्हें कहें कि ये डाई है? नहीं, हम इसमें से पिक्रिक एसिड को ही डाई की कैटेगरी में डाल सकते हैं क्योंकि ये किसी फैब्रिक या कपड़े की सतह पे उसके ऊपर फिक्स हो जाता है परमानेंटली, और तब हम कहेंगे कि ये हमारा क्या है, डाई है। ट्राइनाइट्रोटोलुइन के केस में ऐसा नहीं होता, जबकि वो भी पीला कलर का है। डाई जब हम अप्लाई करते हैं तो एक्वस सोल्यूशन में, पानी के सोल्यूशन में, जनरली, हमेशा नहीं, जनरली वाटर सॉल्युबल होगा तभी अप्लाई होगा ऐसे। और कई बार ऐसा होता है कि वो लग नहीं सकता है सतह पे किसी भी फैब्रिक की या किसी भी सरफेस जिसको हम रंग देना चाहते हैं, कलर करना चाहते हैं, उस सरफेस पे नहीं लगता है। उसको लगाने के लिए हमें एक बीच का माध्यम चाहिए, उस माध्यम को हम कहते हैं mordant. इस mordant, ये mordant ऐसा होता है मिडलमैन जैसा काम करता है, ये डाई को उस सरफेस के साथ फिक्स करता है या जोड़ता है। ऐसे पदार्थ को हम कहते हैं mordant. इस टाइप के डाई को अभी हम आगे पढ़ेंगे, कहते हैं mordant dye, जो उसमें इन मॉर्डेंट्स की सहायता से लगता है, इन बीच के माध्यमों की सहायता से लगता है, जिससे ये डाई फिक्स हो जाए सतह के ऊपर।
डाई अगर हम केमिकल कंपाउंड्स की बात करें तो उसमें क्या होना चाहिए? रंग तो दिखता ही है, हमें मालूम पड़ गया है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के वो विजिबल वाली रेंज में हमें कलर उसकी वेवलेंथ होगी तभी वो वहाँ कलर देगा हमें, और डाई तभी कहलाएगा जब वो उसमें फिक्स हो जाए किसी भी सतह पर कुछ बॉन्ड्स के जरिए, चाहे वो वीक हो चाहे वो स्ट्रांग हो, और उसमें वो खराब ना हो किसी भी तरह से, पानी से या सॉल्वेंट से या लाइट पड़ने पर, प्रकाश पड़ने पर या पॉल्यूशन से। केमिकल्स के आधार पर चलिए हम बात करें उसमें क्या होना चाहिए। हम जानते हैं कलर्ड कंपाउंड्स, क्रोमोफोर यानी कि कलर बेयरिंग ग्रुप। इसके लिए आप देख सकते हैं इससे पहले के वीडियोस जो डले हुए हैं इसमें किसके ऊपर, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोस्कोपी के ऊपर, जहां हमें क्रोमोफोर और ओक्सोक्रोम ये दोनों टर्म्स मिलती हैं। तो क्रोमोफोर कलर बेयरिंग ग्रुप जिसमें कॉन्जुगेटेड सिस्टम होता है और रेजोनेंस होगा। अब क्रोमोफोर के साथ में जो उस कलर को और इंक्रीज करता है उस या कलर लाने में मदद करता है, उसको हम कहते हैं ऑक्सोक्रोम। तो कुछ ये तो कलर बेयरिंग ग्रुप्स जो होंगे क्रोमोफोर, ये तो कॉन्जुगेटेड सिस्टम होंगे, C double bond C, C double bond O, C double bond N, N double bond N. आप पुराने वीडियोस देखिएगा। Auxochromes जो होंगे ये मदद करते हैं क्योंकि रेजोनेंस को बढ़ाते हैं। तो carboxylic acid, hydroxylic acid, hydroxylic group, sulphonic acid, amino, ये कुछ एक ऑक्सोक्रोम है जो उसमें होने चाहिए। सबसे जो हमें इसमें मिलती हैं Dyes के विषय में जानकारियां, वो रिकॉर्ड्स चाइना के डेटेड 2600 बीसी, और इसके अलावा इजिप्ट जहाँ की बहुत फेमस हैं टूम्स, पिरामिड्स, उन पिरामिड्स को देखने लोग जाते हैं तो वहाँ भी, क्योंकि वहाँ राजाओं को रखा जाता था प्रिजर्व करके ममीज के फॉर्म में, तो ये किंग तूतनखामेन इजिप्ट में इनकी जो टूम्स में मिला, जो पिरामिड्स में मिला, पिरामिड के अंदर उन चीज़ों में एलिजरिन जो कि रेड कलर देता है, नेचुरल डाई, मैडर प्लांट से निकाला हुआ, इसकी उपस्थिति, इसका, इसकी मौजूदगी पाई गई, यानी कि उस समय में भी ये यूज होते थे। देखिए इसी तरह स्नेल, स्नेल एक एनिमल है, उससे मिला ये पर्पल कलर, टिरियन पर्पल जिसको कहते हैं। रोमन हिस्ट्री में जो राजा होते थे उनके जो सारी पोशाकें होती थी वायलेट कलर की, पर्पल कलर की, purple was royal colour. Similarly indigo, indigo deep blue colour, ये टेक्सटाइल इंडस्ट्री में बहुत समय से यूज करा जा रहा है। इनफैक्ट ये सबसे पहले जिसकी पहचान बनी Dyes में, वो उसमें इंडिगो भी आता है नेचुरल Dyes में।
Natural dyes को भी हम वेजिटेबल ओरिजिन का कह सकते हैं या एनिमल ओरिजिन का, दोनों किस्म के होते हैं, एनिमल्स से भी वेजिटेबल से भी मिलते हैं। Till the latter half of nineteen century सारे जो हमारे Dyes थे, थोड़े मिनरल कलर्स छोड़ के वो सारे एनिमल और वेजिटेबल ओरिजिन के थे, और इन्हीं के जड़ों में से, स्टेम्स में से, लीव्स में से, फ्लावर्स में से, बार्क्स में से, इनके फलों में से, या फिर इंसेक्ट्स और शेलफिश मरीन लाइफ में से भी Dyes निकाले जाते थे। लेकिन विलियम पर्किन के एक एक्सपेरिमेंट ने पूरा इतिहास ही वैसे बदल दिया कि वो सिंथेसाइज तो कुछ और करना चाह रहे थे, एनिलीन के साथ काम कर रहे थे, और बाय चांस डिस्कवरी हो गई एक डाई की। वो पर्पल कलर का था, मोव कलर का था, नाम रखा गया मोवीन। और आजकल अब ज़्यादातर जो Dyes हैं वो सिंथेटिक हैं, कोल्टार डेरिवेटिव से भी अनेकों प्रिपेयर किए जाते हैं, जिसमें कि मॉर्डेंट्स यूज करे जाते हैं कुछों में। क्यों? क्योंकि वुल और सिल्क है, उनको तो हम डायरेक्टली ऐसी डाई कर लें, लेकिन कॉटन सूत को डाई करने के लिए हमें अक्सर ही एक बीज की माध्यम की ज़रूरत होती है, इजीली डाई नहीं होते हैं, उसको बोलते हैं mordant. A substance which helps the chemical reaction which takes place between the dye and the fibre so that the dye is absorbed. जो ऐसे मॉडर्न डाई होते हैं उनको पहले ट्रीट करा जाता है एलम के साथ, आयरन के साथ, कॉपर या टिन या ब्लू विट्रियल या टैनिक एसिड, उसके बाद ही फिर उन कपड़ों को डाई करा जाता है। अब क्योंकि सारे synthetic dyes जो हैं वो कहीं ना कहीं Dyes से बहुत पोल्यूशन भी होता है, इसलिए आज के दिन में अब ग्लोबल डिमांड जो है वो Natural dyes की बढ़ती जा रही है। फाइबर्स और फैब्रिक्स इनमें सबसे ज़्यादा क्योंकि डाई जो चढ़ता है, और ये माना गया है that the global natural dye market is anticipated to generate revenue of more than just see 5 billion by the year 2024. अब इन Dyes में से कुछ एक Dyes को, चाहे वो नेचुरल हो चाहे सिंथेटिक, हम फ्यूजिटिव Dyes भी कहते हैं। फ्यूजिटिव वो डाई होते हैं जो बहुत अच्छे डाई नहीं होते हैं, क्योंकि उनके कलर जो हैं वो फेड हो जाते हैं अगर उनको एक्सपोजर हो उनका sunlight में, टेम्परेचर में, ह्यूमिडिटी, solvents या वाटर, इनसे उनमें असर पड़ता है। तो ऐसे फ्यूजिटिव Dyes हमारे टेम्पररी Dyes होते हैं।
चाहे वो नेचुरल हो चाहे वो सिंथेटिक, कुछ एक। तो अच्छा डाई होने के लिए ये भी है कि वो डाई फ्यूजिटिव ना हो, एकदम से कुछ समय बाद अगर ख़राब हो जाए, रंग फेड हो जाए, तो वो बहुत अच्छा डाई नहीं कहलाता है। हम करते हैं अब Classification Dyes का। Dyes का Classification किस तरह करें? On the basis of origin, कि वो कहाँ से आए हैं। According to the process of dyeing, जो डायर्स होते हैं वो क्या विधि इस्तेमाल करते हैं, उस बेसिस पर इसका अगला Classification. और जहाँ ये Dyes मैन्युफैक्चर होती हैं, जो मैन्युफैक्चरर्स होते हैं, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज में जहाँ बनते हैं, किस तरह से ये सिंथेसाइज हों, उसके लिए जानना जरूरी है उनका केमिकल नेचर। तो this classification is very important from the viewpoint of synthesizing those dyes in those factories. So based on chemical nature, कि इनका केमिकल स्वरूप क्या है। अगर हम बात करें पहले किस्म के Classification की, यानी कि classification on the basis of origin, तो हम इनको दो भाग में क्लासिफाई कर सकते हैं, एक तो नेचुरल, दूसरा सिंथेटिक। नेचुरल जो नेचर से मिले और सिंथेटिक जो हम फैक्ट्रीज में सिंथेसाइज करते हैं या लैब्स में बनाते हैं रिएक्शंस के जरिए, केमिकल कंपाउंड्स यूज करके। तो हम पहले देखते हैं natural dyes. The dyes which are acquired from natural resources. अब ये नेचुरल रिसोर्सेज से मिले जिसमें ज़्यादातर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, ज़्यादातर उनको भी हम फर्दर कैटेगराइज कर सकते हैं। कैसे? वो Natural dyes जो कि हमें प्लांट्स से मिलते हैं, जैसे कि इंडिगो जिसका ग्रीनिश डार्क ब्लू कलर होता है, जैसे कि लॉगवुड जिसका डीप पर्पल कलर होता है, ये तो प्लांट्स से मिले। फिर एनिमल्स जिनको कॉकिनियल Dyes भी कहते हैं, जैसे कि टिरियन पर्पल। फिर तीसरा जो हमें मिनरल्स से मिलते हैं, खनिजों से मिलते हैं, जैसे कि ओकर जो कि प्रशियन ब्लू कलर का होता है। The classification of dyes on the basis of origin, natural as well as synthetic. Let us see now the natural dyes from plants. यह है मैडर का प्लांट जिससे हमें मिलता है रेड कलर, बहुत प्राचीन समय से ये यूज होता जा रहा है। इंडिगो प्लांट जिससे मिलता है डीप ब्लू कलर, और लॉगवुड, ये लॉगवुड फ्लावरिंग है, इसके ये फ्लावर्स हैं, तो लॉगवुड जिससे हमें मिलता है डीप पर्पल।
तो ये विभिन्न चीज़ों की डाई करने के काम में आते हैं। प्लांट्स ओरिजिनेट, प्लांट है इनका ओरिजिन, नेचुरल है पर प्लांट। अब दूसरे हैं नेचुरल है लेकिन एनिमल्स से, जिनको कोकिनियल डाई भी कहते हैं, जैसे कि बोलिनस ब्रैंडेरिस, ये स्पीशी है medium size predatory sea snail की। सी स्नेल जिसको जैसे शंख इत्यादि, these are all animals, ये बाहर की इनकी शेल होती है जिससे हमें मिलता है Tyrian purple dye. Cochineal Dactylopius coccus, तभी इसी के पे नाम आया है cochineal dye, animal origin. Red dye, ये तो पर्पल है जो इससे मिलता है। रेड डाई ये किससे मिलता है? ये ऐसे कोकिनियल इंसेक्ट्स से, देखिए ये इंसेक्ट्स जो कि क्या खाते हैं, कैक्टस एक किस्म के, तो उससे हमें मिलता है कार्माइन, और ये फीमेल कोकिनियल इंसेक्ट से मिलता है कार्माइन, रेड कलर का red dye. Carminic acid constituent, 17 to 24% of dried insect weight is, can be extracted from the body and eggs. Then it is mixed with aluminium या और calcium salts to make which dye? Carmine dye, red in color, जिसको हम कोकिनियल डाई भी कहते हैं। और इसको कहाँ यूज करा जाता है? फूड और लिपस्टिक। तभी आप देखेंगे इस नाम से ई वन टू जीरो और नेचुरल रेड फोर नाम से, कमर्शियल नाम है ये इनके। तो स्पेसिफाई करना ज़रूरी होता है खाने की चीज़ों में या कॉस्मेटिक्स में और क्लोथिंग्स में भी कि वो ओरिजिन, क्लोथिंग्स में तो ज़्यादातर सब सिंथेटिक, पर जहाँ अगर ये नेचुरल डाई यूज़ करे जाते हैं तो उसमें ज़रूरी होता है स्पेसिफाई करना कि क्या वो एनिमल ओरिजिन के हैं या वेजिटेबल ओरिजिन के हैं। उनका ओरिजिन नेचुरल है तो कहाँ से हुआ, एनिमल ओरिजिन और vegetable origin. Now this is lac, सबने लाख ये नाम सुना होगा। ये रेजिनस सिक्रीशन होता है लैक इंसेक्ट का, केरिया लाका या लासिफर लाका। लीडिंग प्रोड्यूसर इंडिया में तो Jharkhand, Chhattisgarh, West Bengal, Maharashtra, all over the world ये होता है, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में बहुत ज़्यादा। ये जो लैक के इंसेक्ट्स हैं कॉलोनाइज करते हैं, कॉलोनी बना लेते हैं होस्ट ट्रीज में, और उसमें से ये पिगमेंट सिक्रीट होता है जिससे निकलता है ये नेचुरल पिगमेंट, ज़्यादातर रेड, और mordant वगैरह यूज़ करके ये येलो भी मिलता है, येलो डाई। तो at times yellow is also secreted. तो लाख जो है रेजिनस सिक्रीशन, ये देखिए ये लाख है, लाख से कलर करा गया है वुल पे, किन्होंने करा है ये? गुजरात, कच्छ गुजरात से आर्टिसान्स ने, मैंने एक ब्लॉग से लिया है ये। तो बहुत ही खूबसूरत, अब ये महंगे भी होते हैं ऐसे जो नेचुरली डाइड जितने होते हैं, चाहे वो टेक्सटाइल्स हों चाहे वो और किसी किस्म की यूज चीज़ें हों जिसमें नेचुरल डाई होता है, वो ज़्यादा महंगे होते हैं क्योंकि उनकी निकालने की विधि भी महंगी, एक्सपेंसिव होती है और उनकी क्वांटिटी भी वो कम क्वांटिटी में मिल पाते हैं, बल्क में नहीं। अब ये है Natural dyes किससे? मिनरल्स से। ओकर, आयरन ओर होता है ये लोहे का, लिमोनाइट, जिससे कि येलो, ब्राउन या रेड ये कलर मिलते हैं हमें, ओकर। मैलेकाइट, ये भी मिनरल होता है। अब देखिए इनऑर्गेनिक है हाँ ओरिजिन में, तो इंटेंस ग्रीन मिनरल ये, जिससे कॉपर कार्बोनेट इसमें मेन होता है, जिसके साथ कॉपर हाइड्रोक्साइड, जिसमें जिससे कि हमें ग्रीन कलर का डाई मिल जाता है, मैलेकाइट। पहला synthetic dye जो मोव कलर का था वो विलियम हेनरी पर्किन ने 1856 में एक्सीडेंटली डिस्कवर किया। उसके बाद से तो एक बार सी आ गई और हमारे बहुत सारे Dyes जो हैं, फ्यूशीन जो फ्यूशिया का कलर होता है, फ्यूशीन ये बहुत खूबसूरत कलर होता है, सैफ्रनिन, इंडुलिन, कई एक synthetic dyes वो फिर सिंथेसाइज होने लगे बहुत लार्ज क्वांटिटीज में भी, और इनका सिंथेसिस क्योंकि Natural dyes के कंपैरिजन में इनका सिंथेसिस इजी भी, लार्ज स्केल में भी और चीपर भी। तो ये है स्ट्रक्चर मोविन डाई का। तो आप देख रहे हैं कि ये NH2 group auxochrome और यहाँ पे double bond N, double bond N, carbon double bond carbon, this is the chromophore, colour bearing और ये कलर इनहेंसिंग। इतने सारे फीचर्स पड़े हैं और इतनी सारी रिंग्स हैं, तो ऑब्वियसली कंजुगेशन और रेजोनेंस भी इसमें बहुत होगा, जिससे ये बहुत सुंदर कलर देगा। तो ये मोविन और ये फ्यू, या यहाँ पे ये फ्यूशीन। अब हम Classification करें इन Dyes का, वो तो ओरिजिन के आधार पर था। अब हमारा ये दूसरा जो Classification है वो है according to the process of dyeing, किस तरह से डायर्स डाई करते हैं। डाइंग डिपेंड करती है कि कैसे बॉन्ड्स उसमें बन रहे हैं, कोवैलेंट, आयनिक, hydrogen bond या van der Waals forces. इस आधार पर वो क्लासिफाई करते हैं। तो हम Classification इनका देखें according to the process of dyeing, acidic dyes, basic dyes, direct और substantive dyes, mordant और adjective dyes, ingrain developed और azoic dyes, vat dyes, sulphur dyes, reactive dyes.
ये कुछ एक विशेष प्रकार हैं हमारे Dyes के। तो आइए इनके विषय में हम थोड़ा गहराई से देखें। acidic dyes ये कैसे होते हैं? वाटर सॉल्युबल ज़्यादातर ये होते हैं सोडियम सॉल्ट, किसके? सल्फोनिक एसिड ग्रुप होते हैं इसमें, या phenolic. Phenolic itself is also an acidic group, H positive निकला, फिनोलेट आयन बन गया, और सल्फोनिक एसिड ग्रुप। अटैचमेंट कैसे होता है फाइबर में? जिसके ऊपर जिस सतह पे ऐसे लगाया जाए सॉल्ट फॉर्मेशन हो जाता है। देखिए ionic बॉन्ड बन गया ना बिटवीन एनायनिक ग्रुप्स, ये इसमें लगे हुए एनायनिक ग्रुप्स हैं, ये सोडियम सल्फेट है, देखिए ये ओ नेगेटिव एनायनिक ग्रुप जो डाई में प्रेजेंट होते हैं, और कैटायनिक ग्रुप्स जो कि फाइबर में जिसको हम डाई कर रहे हैं। कलर आता है इन नेगेटिव आयंस की वजह से। किसमें अप्लाई करते हैं? सिल्क में, वुल में, नायलॉन में और सिंथेटिक फाइबर्स में। लेकिन इनको हम कॉटन में यूज नहीं कर सकते हैं, जबकि कॉटन में जब तक भी हम एक mordant ना डालें, जो कि तभी ये कॉटन के ऊपर ये वाला डाई जो है उसकी सतह पर इस माध्यम के जरिए ही रिएक्ट कर पाएगा, बॉन्ड बना पाएगा। तो इसलिए इनका यूज सिल्क, वुल, नायलॉन और एक्रेलिक फाइबर्स में होता है। ज़्यादातर जो हमारे सिंथेटिक फूड कलर्स होते हैं, acidic dye, एग्जाम्पल देखिए, ये है एलिजरिन। एलिजरिन तो एक natural dye, pure blue B, acid red, ये रेड वुल के लिए, पिक्रिक एसिड, नेप्थॉल येलो, और ये है हमारा acid red. Acid red, N double bond N, अगर आप ऐसे देखें तो इसमें ये Azo ग्रुप, ये सल्फोनिक एसिड, ये acidic मोइटीज लगी हुई है। तो ये क्या है? acidic dye, और ये कुछ उसके उदाहरण। अब हम देखें basic dyes, जैसा कि नाम है basic dyes में अमीनो या एल्काइल अमीनो ग्रुप होता है, और उसमें तो कलर acidic में नेगेटिव, इसमें पॉजिटिव आयंस की वजह से आता है। ये यूज होते हैं jute, flowers, dried flowers, coir, इन सब की डाइंग के लिए, और बहुत यूज करा जाता है इनका भी एक्रिलिक फाइबर्स में, और कुछ एक यूज होते हैं वुल में या सिल्क में। इसके उदाहरण जो हैं वो methyl violet, methylene blue, azo dyes. ये है स्ट्रक्चर मिथाइल वायलेट का, इतने सारे डबल बॉन्ड, साथ में basic group nitrogen, basic dyes. Methyl violet ten B, ये कमर्शियल नाम जो है, इसको क्रिस्टल वायलेट भी कहते हैं, इसके मेडिकल यूज भी होते हैं।
Coming to the next dye, mordant dye. ऐसे Dyes जो कि यूज हो सकते हैं कब? जब पहले उनको ट्रीट करा जाए, किसके साथ? जिस सतह पे वो लगने हो उस फाइबर पे सॉल्ट्स जैसे कि alum, iron, copper, tin, blue vitriol, tannic acid, ये पहले सतह पे लगते हैं उस सरफेस के जिसको हमें डाई करना है, और ये माध्यम होते हैं, इन्हीं के जरिए फिर वो डाई जो है उस सतह को, चाहे वो सतह हमारी टेक्सटाइल हो या दूसरी हो, उसको कलर दे सकेगा, अदरवाइज नहीं दे पाएगा। इस ये इसीलिए नाम आता है लैटिन नाम मॉर्डर से। मॉर्डर मतलब टू बाइट, मतलब बाइट मतलब उसके अंदर बैठ नहीं रहा उस सतह पे, तभी बैठेगा जब mordant डाला जाए। ये mordant के जरिए ही उसके ऊपर बैठेगा, उसको कलर देगा। मॉर्डेंट्स हमारे फिक्सिंग एजेंट या बाइंडिंग एजेंट्स ज्यादातर जो हैं वो मेटल आयन कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, जैसा यहाँ लिखा है। ज्यादातर जो हमारे मॉर्डेंट्स यूज करे जाते हैं वो डाइक्रोमेट और क्रोमियम कॉम्प्लेक्स, इसीलिए मॉडर्न Dyes को हम क्रोम डाई के नाम से भी पहचानते हैं, क्योंकि mordant के फॉर्म में जो यूज कर रहे हैं वो सॉल्ट्स कौन से हैं? क्रोमियम के। तो क्रोम डाई का मतलब भी mordant डाई होता है, क्योंकि मॉडर्न मेथड्स में ये बहुत यूज किया जाता है। और ये mordant जो हैं एक ही डाई को अलग-अलग कलर भी दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं है डाई तो एक ही है, लेकिन डिपेंड करता है कि कौन से मेटल का mordant यूज़ करा जाए, उस हिसाब से वो लाल रंग दे सकता है एक मेटल के साथ, और वही डाई दूसरे मेटल के साथ एक अलग कलर दे सकता है। तो mordant का ये रोल होता है that most mordant dyes yield different colours with different mordants. अब जो हमारे एसिड Dyes होते हैं उसमें मेटल आयंस यूज होते हैं मॉर्डेंट्स के फॉर्म में, और जो basic डाई होता है, basic डाई में टैनिक एसिड यूज होता है mordant के फॉर्म में। टैनिक एसिड भी एक mordant है, वो basic डाई में यूज होता है। रिएक्शन कुछ बेस और एसिड का इस तरह किस्म से होगा कि फिर वो सतह पर कामयाब होगा इस basic डाई को फिक्स करने में, चाहे वो सतह हमारी टेक्सटाइल की हो या कोई दूसरा सरफेस हो। Natural डाई, अब मॉडर्न Dyes में Natural dyes भी होते हैं, जैसे कि एलिजरिन, एलिजरिन जो कि Natural डाई है, लाल कलर देता है। किससे एक्सट्रैक्ट करा जाता है ये? रूट्स ऑफ मैडर, हमने देखा था ना पहले मैडर प्लांट।
या सिंथेटिक भी हो सकता है मॉडर्न डाई, जैसे कि क्रोम फास्ट ऑरेंज आर, ये इसका कमर्शियल नाम है। मॉडर्न Dyes को हम wool, wool blends, silk, cotton और मॉडिफाइड सेल्यूलोज फाइबर सब जगह यूज कर सकते हैं। मॉडर्न Dyes जो कि एक मीडियम्स के बेसिस पर ही लगते हैं, क्योंकि ये डायरेक्टली उसके साथ उसके ऊपर रिएक्ट नहीं कर सकते हैं किसी सरफेस पे, इनको बाइंडिंग एजेंट की ज़रूरत होती है। अब उसी के उलट हम आते हैं direct Dyes या सब्सटैंटिव Dyes. ये वाटर सॉल्युबल होते हैं, आयनाइजेबल होते हैं और कलर्ड एनायंस बनाते हैं। पेपर को डाई करने के लिए बहुत काम आते हैं, सस्ते होते हैं, ब्राइट कलर देते हैं और ज़्यादातर जो पैकेज्ड Dyes बिकते हैं घरों में वो direct Dyes होते हैं, नेचर में पोलर होंगे। नाम से ही है कि ये डायरेक्टली अप्लाई हो सकते हैं उस सतह पर, उस सरफेस पर, उस सबस्ट्रेट पर जिसको इन्हें कलर करना है। किस मीडियम में? न्यूट्रल या एल्कलाइन मीडियम। और पूरा पक्का कलर देते हैं कॉटन और लिनन में without mordant, hence the name direct dye और सब्सटैंटिव डाई। साथ में इसमें रेयॉन, सिल्क और वुल ये भी कलर करा जा सकता है। इनकी एफिनिटी बहुत होती है कॉटन के लिए, लिनन के लिए, ऐसे सरफेसेस जो अदरवाइज और Dyes में जिनको अगर और ढंग से हम डाई करें तो उस केस में वो नहीं हो पाएंगे डाई, mordant की ज़रूरत होगी, लेकिन direct Dyes के केस में mordant की ज़रूरत नहीं होती है। क्यों? क्योंकि ये hydrogen bonds बना करके उनके साथ या van der Waals forces के द्वारा उनके साथ अटैच होते हैं। For example C I direct blue 151। Direct dyes में सबसे पहले जो इजाद हुआ था 1850 समथिंग में वो था Congo red, the first synthetic dye that could dye cotton directly, सूती कपड़े को डायरेक्टली डाई कर सकता। तो ये है कॉन्गो रेड, इसमें आप देख रहे हैं S O three N A positive, S O three negative, N A positive, coloured anions. So these are direct dyes. Congo red was the first synthetic dye. Ingrain, developed or azoic dyes. Ingrain, ये ऐसा नाम क्यों है? बड़ी एक्साइटिंग Dyes होते हैं क्योंकि ये जहां जिस चीज को हमें डाई करना है उसी के अंदर ये प्रोड्यूस होते हैं। Azoic dyes produced by azo coupling inside textile fibre, इसीलिए इनका कलर भी बहुत अच्छा टिकता है। जिस चीज़ को, जिस कपड़े को हमें डाई करना है, उसको पहले हम डालते हैं फिनॉल के सोल्यूशन में या अमीन के सोल्यूशन में, फिर उसके बाद डायजोनियम सॉल्ट के सोल्यूशन में, और एक पक्का रंग उस पर चढ़ जाता है। और ये रिएक्शन उसी के अंदर होता है उस फाइबर में, इसीलिए इनको ingrain, डेवलप्ड या एजोइक Dyes भी कहते हैं। For example para red, para red azo, आप देख रहे हैं एन डबल बॉन्ड एन, एक एरोमेटिक रिंग इधर एक इधर, ingrain, डेवलप्ड और एजोइक Dyes. Reactive Dyes, इस कैटेगरी के जो Dyes होते हैं अगर हम उनका केमिकल कॉम्पोजिशन देखें तो वो या तो Azo होते हैं या थैलोसाइनिन होते हैं या एंथ्रोक्विनोन्स होते हैं। इसमें एक reactive ग्रुप होता है जो कि फाइबर का ही एक पार्ट बन जाता है रिएक्ट करके। reactive ग्रुप होने के कारण इनको reactive dyes कहते हैं। बहुत अच्छे पक्के डाई होंगे क्योंकि मजबूत covalent बॉन्ड बनाएंगे। ज़्यादातर ये triazine, triazine implying aza means nitrogen, कि तीन उसमें नाइट्रोजन हो, ऐसी रिंग होती हैं, उसी के डेरिवेटिव्स होते हैं। और यूज किस में होते हैं? Cotton fabrics. तो कॉटन फैब्रिक्स की अगर बात करी जाए, उसमें सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल होने वाला डाई है वो है reactive dye, जो कि पक्का कलर उसको देता है। क्यों? क्योंकि उसमें वो केमिकल बॉन्ड बनाते हैं उसके अंदर जो मौजूद हैं हाइड्रोक्सिल ग्रुप उसके साथ। सबसे ज़्यादा यूज होते हैं, थर्टी परसेंट जो हमारे टोटल कलरेंट्स हैं प्रिंटिंग इंडस्ट्री में, उसमें कौन से हैं? Reactive dyes, triazine derivatives, covalent bond बनाएंगे, reactive ग्रुप होंगे, जैसे कि prussian yellow H E three G या reactive ऑरेंज फाइव, ये इनके कमर्शियल नाम है। कुछ यूं ये रिएक्शन होता है कि हमारी ये है ट्राइअजीन, डाइक्लोरो ट्राइअजीन, ये R can be any long extended group, इसके पीछे बहुत सारी रिंग्स वाले ग्रुप लगे हैं, पर उसमें एक पोर्शन ये है जो reactive वाला है। अब सेल्स में OH ग्रुप सेल्यूलोज है, उसमें सेल्यूलोज में क्या प्रेजेंट होगा? Hydroxy group. अब हाइड्रोक्सी ग्रुप के साथ ये रिएक्ट करेगा, क्या निकला? HCl, और ये ऑक्सीजन जो है सेल्यूलोज में प्रेजेंट, क्योंकि सेल्यूलोज में ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है, है? हाइड्रोक्सी ग्रुप सॉरी प्रेजेंट होता है, तो ये ऑक्सीजन अब रह गया, यहाँ H निकल गया, तो इसके जरिए ये डाई जो है इसके साथ कोवैलेंट बॉन्ड फॉर्म करके जुड़ गया, पक्का कलर उसको दे देगा। इसी तरह आर एस ओ थ्री, ये देखिए S H S O three, एक ग्रुप यहाँ लगा हुआ है।
सेल्यूलोज में हाइड्रोक्सी ग्रुप होते हैं, तो क्या होगा, ये हाइड्रोक्सी ग्रुप OH नेगेटिव निकाला, ये एसिडिक है मोइटी, इसमें से H पॉजिटिव, तो ये क्या रह जाएगा यहाँ देखिए, O हमारा अब यहाँ से निकल गया, देखिए ये पूरा इधर से ये OH और ये SO3 इसके साथ में ये ग्रुप यहाँ से निकल गया, इसके साथ रिएक्ट करा तो यहाँ से निकला एक बॉन्ड, यहाँ पे फिर क्या आ गया यहाँ CH2, क्योंकि ये CH2 और यहाँ से निकाला इसने ये OH नेगेटिव ने ऐसे H पॉजिटिव निकल गया, ये HSO3, ये क्या बन गया यहाँ पे CHCH2, CHCH2, alpha beta elimination से एक ग्रुप ये निकला, तो एक वैलेंसी यहाँ की कम हुई, तो इसने इस कार्बन से बॉन्ड खींचा, कार्बन ने उसको H पॉजिटिव दे दिया, तो ये डबल बॉन्ड बन गया CHCH2। और ये फिर से सेल्यूलोज के साथ, सेल्यूलोज में क्योंकि OH ग्रुप्स प्रेजेंट होते हैं तो उसके साथ रिएक्ट करेगा और क्या बना लेगा, CH2 के जरिए ये जुड़ जाएगा यहाँ ऑक्सीजन के साथ। ये ऑक्सीजन किसकी है, हाइड्रोक्सी ग्रुप, और एक H लग गया यहाँ पे, तो बन गया CH2, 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 CH2 और ये सेल्यूलोज का ऑक्सीजन, यानी कि कोवैलेंट बॉन्ड फॉर्मेशन। इस तरह बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाता है इनका, तो ये बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाएगा, ये CH2 यहाँ पे, यहाँ ये हमारा OH कहाँ से आया है, सेल्यूलोज से, तो ये हाइड्रोक्सी ग्रुप के साथ इसने रिएक्ट करा, हाइड्रोक्सी ग्रुप के साथ रिएक्ट करा तो H पॉजिटिव यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स ले लिए ये पेयर, तो ये भी CH2 हो गया। इस CH2 को फिर इलेक्ट्रॉन्स मिले कहाँ से, O नेगेटिव, और इस तरह से OH नेगेटिव की प्रेजेंस में ये हमारा कोवैलेंट बॉन्ड फॉर्मेशन हो गया। reactive dyes क्यों? क्योंकि इनमें जैसा हम देख रहे हैं रिएक्टिव ग्रुप्स होते हैं, जिससे ये एक हिस्सा बन जाता है ये डाई कोवैलेंट बॉन्डिंग से उस सबस्ट्रेट का या उस सरफेस का जिसको डाई करना हो। तो कॉटन फैब्रिक्स में इसका बहुत इस्तेमाल होता है। vat dyes, सबसे पुराने Dyes, अगर इतिहास पलटा जाए Dyes का तो सबसे पुराने Dyes, और अगर इनमें स्ट्रक्चर देखा जाए तो Indigoid या Anthraquinone, ऐसा इन vat dyes का स्ट्रक्चर होता है। बहुत ही बड़ा क्लास है ये। कौन सी Dyes का? वाटर इनसॉल्युबल, ये पानी में सॉल्युबल। इससे पहले हम आयनिक, रिएक्टिव ऐसे Dyes देख रहे थे।
अब ये वाले Dyes जो हैं ये वाटर इनसॉल्युबल हैं। सेल्यूलोजिक फाइबर में इनको यूज करते हैं, तो कैसे यूज करें सेल्यूलोजिक फाइबर में, वो तो पोलर होते हैं। यूज करें by forming a soluble leuco compound. वो ल्यूको कंपाउंड क्योंकि इनसॉल्युबल है, इनको सॉल्युबल, ये है इंडिगो इनसॉल्युबल, तो इसको हमने रिड्यूस करा, यानी कि डबल बॉन्ड ओ ऑक्सीजन के साथ hydrogen, double bond O oxygen के साथ हाइड्रोजन, आ गए ये रिड्यूस्ड फॉर्म में। रिड्यूस्ड फॉर्म जब हाइड्रोजन बन गया तो ये सॉल्युबल, क्योंकि OH बन गया है इसमें, फिर ये कैसे हो जाएँगे सॉल्युबल। इस सॉल्युबल फॉर्म को ल्यूको फॉर्म कहा जाता है। कैसे बनाया जाता है ये सॉल्युबल फॉर्म कि जो डाई है उसका पहले ट्रीटमेंट किया जाता है कॉस्टिक सोडा और सोडियम हाइड्रोसल्फाइड से, इसके जरिए उसका हमने रिडक्शन कर लिया। फिर ये डाई अप्लाई करा उस फैब्रिक जिसमें हमें अप्लाई करना है, और अप्लाई करने के बाद फिर उसको ऑक्सीडाइज किया और ऑक्सीडाइज करा सोडियम परबोरेट से, ऑक्सीडेशन हो जाता है इनका। ऑक्सीडेशन मीन्स फिर से ये हाइड्रोजन हट गया यहाँ से, OH फिर से डबल बॉन्ड O में कन्वर्ट हो गया OH। अब देखिए अब ये फिर से कौन से फॉर्म में आ गया हमारे, ऑक्सीडाइज फॉर्म में। और क्योंकि ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म हमारा इसका इंडिगो नीले कलर का होता है, ये, ये इनसॉल्युबल होता है, तो कितना ही पानी से ये फैब्रिक्स धोए जाएं ये रंग उनमें से छूटेगा नहीं। ये तो इंडिगो का उदाहरण था। इसी तरह Anthraquinone से भी डाई करते हैं, उसको पहले चेंज करते हैं कौन से फॉर्म में, सॉल्युबल ल्यूको, ल्यूको फॉर्म में, उसको रिड्यूस करके फिर एक बार वो फाइबर पे चढ़ गया, सॉल्युबल फॉर्म में आ गया, घुल गया, उसके बाद उसको रिड्यूस करते हैं जिससे वो फिर से इनसॉल्युबल हो जाए कि अब आगे उसमें वॉशिंग या किसी किस्म के डिटर्जेंट्स का कोई असर नहीं पड़े, पक्का रंग वो दे दे। सॉल्युबल फॉर्म को ल्यूकोफॉर्म कहते हैं। ये नाम जो आया है vat Dyes, वो आया यूरोप से, क्योंकि यूरोप में बड़े-बड़े वैट्स जो होते थे, बर्तन बहुत बड़े होते थे ये, जिनके अंदर ये इंडिगो प्लांट्स का फर्मेंटेशन से रिडक्शन किया जाता था, इसीलिए नाम पड़ गया vat Dyes. कॉटन, वुल और दूसरे फाइबर्स को ये vat dyeing की प्रोसेस से डाई किया जाता है। और यहाँ इंडिगो इसलिए बताया क्योंकि इंडिगो पहला vat डाई है और ल्यूकोफॉर्म में ही ये कलर पे चढ़ता है, पद उस सब्सटेंस पे चढ़ता है जिसको कलर करना हो। ल्यूकोफॉर्म मतलब रिड्यूस्ड फॉर्म, ल्यूकोफॉर्म मतलब सॉल्युबल फॉर्म। एक बार ये सॉल्युबल हो जाए फिर रिड्यूस करके इसको इनसॉल्युबल में, मतलब कि इस फॉर्म में ऑक्सीडाइज करके इसको इस फॉर्म में चेंज कर दिया जाता है। अब देखते हैं हम अगली कैटेगरी डाई की, जिसको कहते हैं disperse डाई। Disperse डाई, क्योंकि हम इनको कैसे बॉन्डिंग हो रही है उस आधार पर पढ़ रहे हैं, ये नॉन आयनिक हैं, रेडीमेड डाई हैं, पानी में ये भी सॉल्युबल नहीं होते हैं, लेकिन इनको किसी भी सूटेबल सॉल्वेंट के साथ disperse करा जाता है, घोला जाता है और इसके लिए साथ में एक स्टेबलाइजिंग एजेंट भी डाला जाता है, जैसे कि बेंजोइक एसिड या फिनॉल। हमारे पिचासी प्रतिशत जो disperse डाई है, 85% ऑफ disperse dyes, वो अगर केमिकल कॉम्पोजिशन के आधार पर देखा जाए तो या तो Azo कंपाउंड्स होते हैं या एंथ्रोक्विनोन्स होते हैं। जैसा कि इससे पहले हमने देखा था vat dyes में वो Indigoid होते हैं या Anthraquinone. आप देख रहे हैं anthraquinone dye is such a common feature, ये skeleton anthraquinone in many dyes. Similarly for azo compounds, बहुत सारे Dyes का ये हिस्सा होते हैं, चाहे वो हमारे disperse dyes हों और या वो चाहे हमारे reactive dyes हों या चाहे वो हमारे ingrain dyes हों या चाहे वो हमारे direct dyes हों। आप देखेंगे सब जगह ये N double bond N with aromatic ring on either side is present. तो इसी तरह disperse dye का भी एक हिस्सा होता है कि Azo कंपाउंड, बहुत जगह Azo बहुत किस्म के Dyes में ये में हमारे Azo कंपाउंड्स प्रेजेंट होते हैं या फिर Anthraquinone स्केलेटन। अब क्या पानी में इनसॉल्युबल हैं, हाइड्रोफोबिक हैं, तो इसको इसीलिए सिंथेटिक फाइबर्स के लिए यूज करा जाता है, चाहे वो पॉलिएस्टर हो, ट्राइसिटेट हो, नायलॉन हो, एक्रेलिक फाइबर हो, इनमें यूज करा जाता है हाइड्रोफोबिक सरफेसेस में। ये सारे सिंथेटिक फाइबर्स हैं, इन पे यूज करा जाता है। इसका एक उदाहरण है सेलिटॉन फास्ट ब्लू बी और दूसरा है disperse ऑरेंज वन, ये इनके कमर्शियल नाम है। और क्योंकि ये आयनिक तो है नहीं, तो कैसे होगा इंटरेक्शन डाई और पॉलीमर के बीच में, कैसे होता है? वीक van der Waals forces और डाइपोल फोर्सेस के जरिए। उसमें से देखिए एक ये यहाँ दिखा रखा है, this is a synthetic, we can say, ये क्या है, एक सिंथेटिक पर्दा है, हाँ पर्दा दिखा रखा है, पर्दे का हिस्सा कितने खूबसूरत ब्राइट कलर से इसको डाई करा गया है, disperse dye. Now coming to sulphur dyes, जिससे कि सेल्यूलोजिक Dyes भी कहते हैं। हम सेल्यूलोजिक मटेरियल को इससे भी डाई करते हैं, जैसे इससे पहले हमने देखा था ना सेल्यूलोजिक मटेरियल की डाइंग, हमने किस में देखी थी सेल्यूलोजिक मटेरियल की डाइंग, हमने वो देखी थी हमारे reactive dyes में। इसी तरह इससे भी जब हम डाई करेंगे तो डाइंग एक्शन जो है ना इनका, वो उसी तरह होता है जैसा कि हमारे vat dyes में होता है।
vat dyes में। reactive में तो reactive ग्रुप प्रेजेंट होता है, तो हम देखें vat dyes में कैसे होता है। ये देखिए vat dyes में ल्यूकोफॉर्म में चेंज करते हैं ना, डाई तो वही सेल्यूलोज फाइबर करते हैं, लेकिन direct reactive dyes में तो reactive ग्रुप है। अब चाहे वो vat dyes हो चाहे वो sulphur dyes, उनमें reactive ग्रुप नहीं है, तो उनको ल्यूकोफॉर्म में चेंज करा जाता है पहले। क्यों? क्योंकि ये पानी में इनसॉल्युबल होते हैं, जैसा कि vat dyes भी होते हैं, ये भी पानी में इनसॉल्युबल होते हैं। तो सेम मेथड है, उससे मिलते जुलते हैं ये। और इसमें ल्यूकोफॉर्म में जब चेंज करेंगे तो उसी तरह अल्कलाइन सोल्यूशन सोडियम सल्फाइड का, जिससे पानी में सॉल्युबल हो जाए। फिर ये सेल्यूलोजिक मटेरियल में, क्योंकि सेल्यूलोजिक मटेरियल में पोलर OH ग्रुप्स होता है, अब ये ल्यूकोफॉर्म इसके ऊपर एब्जॉर्ब हो गया इसके साथ में, और फिर इसको ऑक्सीडाइज करते हैं जिससे फिर से वो वापस इनसॉल्युबल पेरेंट डाई में चेंज हो जाए और किसी तरह की धोने की प्रक्रिया से वो अफेक्ट ना हो, मतलब फास्ट Dyes बन जाए। ये वही मेथड है ल्यूको में चेंज करना, जैसे कि vat dyes में होती है। तो sulphur dyes इस लिहाज से vat dyes से मिलते जुलते हैं और इससे ब्लैक, ब्राउन, डार्क ब्लू ऐसे कलर, ऐसे शेड्स प्रोड्यूस किए जाते हैं कॉटन में। अब वुल में या सिल्क में नहीं, क्योंकि वुल और सिल्क की प्रोसेसिंग में ना क्लोरीन यूज करते हैं और क्लोरीन से ये sulphur dyes जो हैं वो हमारे अफेक्ट हो जाते हैं। They are very susceptible, very sensitive to chlorine. और वुल और सिल्क में प्रोसेसिंग में क्लोरीन का यूज होता है, इसलिए वुल और सिल्क के डाइंग के लिए इनको यूज नहीं करेंगे, लेकिन कॉटन शेड्स को ड्राई करते हैं और इसमें डाइसल्फाइड लिंकेजेस होंगे। ये है sulphur black structure, sulphur present है, आप देख रहे हैं कितना सल्फर इसमें प्रेजेंट है, इनकॉर्पोरेटेड है, water insoluble. Now coming to our next classification, which is the classification based on chemical nature, कि हमारा किस किस्म का क्रोमोफोर है। जो लोग बना रहे हैं, इनको सिंथेसाइज कर रहे हैं ह्यूज फैक्ट्रीज में ये Dyes को, उनके लिए केमिकल नेचर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डायर्स के लिए तो इंटरेक्शंस इंपॉर्टेंट हैं कि कैसे इंटरेक्शन हो रहे हैं, क्या सल्फर के थ्रू, क्या reactive ग्रुप के थ्रू, क्या आयंस के थ्रू, कैटायनिक, एनायनिक, उस आधार पर basic, acidic, एसिडाइज होते हैं, या vat dyeing या sulphur dyeing leuco soluble leuco compound में कन्वर्ट करके। लेकिन जब वो सिंथेसिस जो लोग करते हैं, मतलब मैन्युफैक्चरर डाई जो बना रहे हैं, उनके लिए केमिकल नेचर इंपॉर्टेंट है। उस आधार पर यह इसका Classification है कि क्या क्या क्रोमोफोर उसमें प्रेजेंट है।
उसमें से कुछ एक यहाँ दिए हुए हैं, जैसे कि indigoid dyes, anthraquinone dyes, nitro dyes, nitro या nitroso, azo dyes, alpha naphthoquinone dyes, flavones, triphenyl methane dyes, diaryl methane dyes, phthalein dyes, xanthene and phthalocyanine. तो एक एक करके हम थोड़ा सरल स्वरूप में इसके उदाहरण भी देखें। Indigoid dyes, Indigoid dyes जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है, हिस्टोरिकली भी oldest dyes, most important group of natural dyes. अब तो सिंथेसाइज होने लग गए इंडिगो Dyes, लेकिन पहले नेचुरल फॉर्म में एक्सट्रैक्ट करे जाते थे। किससे? इंडिगोफेरा टिंक्टोरिया से, जो हम नेचुरल और synthetic dyes के Classification में पढ़ चुके हैं। Most indigo dye produce today synthetic. और मालूम है आपको ये vat, अगर हम उस आधार पर देखें इसका classification on the process of dyeing, तो ये vat dyes ल्यूकोफॉर्म में चेंज कर से के से डाइंग होती है। ये नीला कलर दे, देते हैं। तो हम जो डेनिम्स देखते हैं, डेनिम का कपड़ा या ब्लू कलर की जीन्स, ये सब क्या है? इंडिगो से डाइड। ये इसको ल्यूकोफॉर्म में चेंज करा, फिर उसके ऊपर डेनिम के ऊपर ये एब्जॉर्ब हो गया, ये सॉल्युबल फॉर्म है। उसके बाद जब इसको ऑक्सीडाइज करा तो ये इनसॉल्युबल Indigoid फॉर्म में चेंज हो जाता है। क्या है indigoid form? O double bond C, single bond C, then double bond C, single bond C, double bond O. So this type of a skeleton, this is an indigoid skeleton which is present here. और ये ल्यूकोफॉर्म में एब्जॉर्ब हो करके फिर हमें बहुत ही फास्ट कलर देती है ऑक्सीडाइज होने के बाद। यह है रिड्यूस्ड सॉल्युबल ल्यूकोफॉर्म और यह है रिड्यूस्ड ऑक्सीडाइज्ड इनसॉल्युबल फॉर्म, जो कि बहुत ही ज़्यादा पक्का होता है क्योंकि धोने से नहीं निकलता है। Indigoid. Second, anthraquinone dyes, ये हम देखेंगे अभी, Azo Dyes पढ़ेंगे। उसके बाद जो सबसे महत्वपूर्ण ग्रुप आता है वो आता है Anthraquinone Dyes. हमने जब अनेक किस्म के Dyes पढ़े थे, चाहे वो disperse हो, चाहे वो reactive हो, चाहे वो vat Dyes हो, हमने देखा उनमें बहुत जगह Azo और Anthraquinone ये स्ट्रक्चर प्रेजेंट था, तो ये वही Dyes हैं। Some of the most important red dyes, अब ये नेचुरल फॉर्म में भी ऑब्टेन होते हैं। रेड मैडर प्लांट से हमने देखा और इंसेक्ट्स से हमने देखा। इंसेक्ट्स जो कोकिलियन Dyes थे वो भी लाल कलर के, जिसमें क्या होती है, anthraquinone skeleton. Some of the most important red dyes.
Member of this dye group found in natural, ये नेचुरल फॉर्म में जो प्लांट्स और इंसेक्ट से मिलते हैं, चाहे वो मैटर से मिले चाहे वो कोकिनियल हो जो हमने देखा था इंसेक्ट है, और या वो सिंथेटिक हो। तो Anthraquinone डाई दोनों को कवर करता है। ये स्केलेटन दोनों में मिलती है, synthetic dyes में भी और Natural dyes में भी। सिंथेटिक में पिगमेंट येलो 108, पिगमेंट रेड 177, ये इनके कमर्शियल नाम है। Anthraquinone जो डाई स्टफ होता है ये mordant और vat दोनों में ही प्रेजेंट होता है। जो मॉडर्न डाइंग होती है जहां हमें बीच में एक बीच के बिचौलिए की जरूरत होती है, वो उसमें भी Anthraquinone प्रेजेंट होता है। जैसे कि ये एलिजरिन जो कि अलग मेटल के साथ अलग अलग कलर देता है। Anthraquinone डाई एलिजरिन पर कौन सा मेटल हम mordant के फॉर्म में यूज करते हैं उस पर निर्भर करता है एलिजरिन का कलर। और vat dyes, vat dyes में भी Anthraquinone जो है वो स्केलेटन प्रेजेंट होती है। पर इसके अलावा ये reactive और disperse dyes, क्योंकि ये Classification हमने देखा था on the basis of dyeing कि कैसे bonds बन रहे हैं उस आधार पर, तो Anthraquinone डाई जो Anthraquinone स्केलेटन है वो मॉडर्न डाई में भी प्रेजेंट होती है, vat dyes में भी, reactive dyes में भी, disperse dyes में भी। Anthraquinone dyes include insect dyes derived from scale insects such as carminic acid as well. Carmine जो हमें मिल रहा है इंसेक्ट से, लाल कलर। क्या है स्केलेटन? ये है इसकी स्केलेटन Anthraquinone, और ये है स्ट्रक्चर एलिजरिन का जो कि सिंथेसाइज भी होता है और नेचुरल फॉर्म में भी मिलता है हमें। कहाँ से? मैडर प्लांट से, और साथ में एनिमल ओरिजिन कार्माइन जो हमारा इंसेक्ट का ओरिजिन होता है उसका भी ये पार्ट होता है। अब Anthraquinone dyes के बाद Nitro dyes, ये तो कमर्शियली बहुत इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं, लेकिन जैसा कि नाम सही है, चाहे वो Nitro हो चाहे वो nitroso हो। Nitro में क्या होगा हमारा, देखिए NO2 group, और nitroso में क्या प्रेजेंट होगा, NO। अब ये ग्रुप्स जो इस हमारे इसमें प्रेजेंट होते हैं, दो या ज्यादा एरोमेटिक रिंग्स जिसमें एक Nitro ग्रुप और एक और डोनर ग्रुप जैसा कि NH या OH, जो कि इसमें क्या होगा ऑक्सोक्रोम, ये होगा इसका क्रोमोफोर। इसी तरह nitroso ग्रुप में NO group, nitroso ये क्रोमोफोर, और इसमें OH ग्रुप होगा ऑक्सोक्रोम, जो इसका कलर इन्हेंस करेगा।
Nitro group का example Martius yellow, CI disperse yellow, ये disperse येलो का स्ट्रक्चर है, देख रहे हैं Nitro ग्रुप NO2। Nitroso में ये है फास्ट ग्रीन या गैम्बीन बॉडी, ये है गैम्बीन का स्ट्रक्चर जिसमें alpha nitroso beta naphthol it is called, nitroso group और बीटा पोजीशन में OH ग्रुप, नेप्थॉल ग्रुप लगा हुआ है। Nitro dyes और nitroso dyes. Now coming to the most important class, ये है हमारी azo group. This is the major class of dyes, चाहे वो disperse dyes हों, reactive dyes हों हमारे, या दूसरे किस्म की मेथड्स के ऊपर आधारित डाई हों जो हमने इससे पहले पढ़े, सब में Azo ग्रुप बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने एसिड डाई देखा था, उसमें भी एन एन ये Azo ग्रुप प्रेजेंट था। बहुत ब्राइट कलर देता है, सबसे इंपॉर्टेंट क्लास है। और इसकी manufacturing प्रोसेस सस्ती भी होती है, कॉस्ट इफेक्टिव, और इसका यूज है textile, fibre, cosmetic, leather, paint, printing industry. At the same time, azo compounds are reported to be having antibacterial, antiviral, antifungal and cytotoxic activities. ये कुछ ऐसी एक्टिविटीज हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। उदाहरण बिस्मार्क ब्राउन और कॉन्गो रेड। आपको ध्यान होगा कॉन्गो रेड हमने कहाँ पढ़ा है, ये है तो एजोडाई, लेकिन हमने कहाँ पढ़ा है कॉन्गो रेड? हमने पढ़ा है ये direct dyes की कैटेगरी में, क्योंकि ये पहला synthetic dye था जिसको कि कॉटन को डायरेक्टली डाई करने के लिए यूज किया गया। और वो Azo dyes जो कि बेंजीडीन से डिराइव्ड होते हैं, बेंजीडीन से, वो कार्सिनोजेनिक होते हैं। ये फेज आउट भी हो गए हैं नाइनटीन एटीज़ के बाद बहुत सारी वेस्टर्न कंट्रीज में जो बेंजीडीन से डिराइव्ड हैं। तो ये है हमारा Congo red, N double bond N, azo dye. Chemically अगर आप क्लासीफाई करें तो कैंगो कॉन्गो रेड जो है Azo dye की कैटेगरी में, और अगर आप एप्लीकेशन या अप्लाई करने की मेथड पे जाएं तो ये आता है direct dyes की कैटेगरीज में। हमने यहाँ इससे पहले ये देखा था कि किस तरह ये हमारा आ रहा है। reactive dyes एक हमने पढ़े थे ना, reactive dyes, उससे ingrain dyes में भी देखिए Azo ग्रुप है, और हमने पढ़े थे direct dye, तो direct dyes में ही ये क्या है, कॉन्गो रेड का उदाहरण अप्लाई करने की मेथड पे, क्योंकि पानी में सॉल्युबल और आयनाइज होते हैं तो इसलिए direct डाई के फॉर्म में कॉटन को सबसे पहले कॉन्गो रेड से डाई किया गया, फर्स्ट synthetic dye. लेकिन क्लास के आधार पर पढ़ें तो ये Azo डाई की कैटेगरी में आते हैं, केमिकल स्ट्रक्चर या इसके क्रोमोफोर के आधार पर। Now coming to alpha naphthoquinone dyes. ये नेप्थोक्विनोन, नेप्थोल से डिराइव्ड, इसका सबसे जो इंपॉर्टेंट मेंबर है वो है लॉसन। लॉसन क्या है हमारा? Two hydroxy one four naphthoquinone, जो कि मेहंदी से, मेहंदी के पत्तों से निकाला जाता है और इसका यूज होता है वुल और सिल्क को डाई करने के लिए। और ये सदियों से हमारे वहाँ कोई भी अच्छा ओकेजन हो उसमें मेहंदी लगाने का प्रचलन है ही, जिससे वो ऑरेंज शेड्स आए। तो उसका जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वो क्या है? Lawson, two hydroxy one four naphthoquinone dye, natural dye. Flavones, ये भी सबसे पहले डिस्कवरी इनकी, ये नोबेल लॉरिएट ने डिस्कवर करे थे 1936 में, इनको नोबेल प्राइज मिला था। और फ्लेवॉन्स की क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐसी एक्टिविटीज होती हैं कि ये एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग, लाइफ को लॉन्गिविटी देने वाले और मेडिसिनल इनकी प्रॉपर्टी होती है। लेकिन इनका जहाँ तक हम डाइंग का अगर बात हो डाइंग की, तो टेक्सटाइल डाइंग, कॉस्मेटिक और फार्मास्यूटिकल, यहाँ इनका यूज है। नाम कहाँ से आया Flavone? क्योंकि ग्रीक में फ्लेवा का मतलब क्या है? Yellow. Most of the yellow natural colours are hydroxy and methoxy derivatives of flavones and isoflavone. ये है इसकी स्केलेटन। ये बहुत सारे प्रिमुला की स्पीशीज में मिलते हैं, पॉपुलर में मिलते हैं, पीले कलर के डेलिया में मिलते हैं। और इस, इनमें से एक इम्पॉर्टेंट ये जो डाई है, ये येलो, यह इसका नाम है ल्यूटियोलिन। ये रेजिडा, इससे आया नाम ल्यूटियोला से, इस प्लांट से, येलो कलर का। हमेशा इसमें पर mordant की जरूरत होती है। अगर हमको इससे किसी भी टेक्सटाइल को परमानेंटली डाई करना है तो इसमें mordant बीच में डालना पड़ता है, सच एज एलम। फ्लेवॉन्स, ये है फ्लेवॉन्स की स्केलेटन। इसी में सब्स्टिट्यूएंट लग के कौन से हाइड्रोक्सी और मिथॉक्सी हमको मिलते हैं। ज्यादातर ये जो होते हैं natural dyes. Triphenyl methane, as the name indicates, इसमें तीन फिनाइल रिंग्स होती हैं। A group of extremely brilliant and intensely coloured organic dyes, जिससे हम सिल्क, लेदर, कॉटन, पेपर सबको डाई कर सकते हैं। और इसमें सबसे जो पुराना बना डाई है सिंथेटिक, वो फ्यूशिन, मेड इन 1859।
ये देखिए, हमने इससे पहले देखा था फ्यूशीन कलर देखा था हमने एक उसमें जब पढ़ा था Dyes के बारे में जब हम पढ़ रहे थे। क्रिस्टल वायलेट इसका उदाहरण है, मैलेकाइट ग्रीन, रोजैनिलीन, ये है मैलेकाइट ग्रीन, बहुत अच्छा ग्रीन शेड देता है। ये मैलेकाइट ग्रीन की सिंथेसिस देख रहे हैं आप, ये डाईमिथाइल एनिलीन और ये है फॉर्मेल्डिहाइड। H two S O four या जिंक क्लोराइड की प्रेजेंस में ये यहाँ से डबल बॉन्ड ओ निकल गया, minus H two O para position में यहाँ दोनों जगह ये ग्रुप्स लग गए सी एच के साथ। इसकी डाइमिथाइल एनिलीन की पैरा पोजीशन में सी एच, यहाँ डबल बॉन्ड ओ की जगह एक एच इस बेंजीन रिंग से निकला, एक एच यहाँ से निकला और ये जुड़ गया। इस तरह यहाँ पे ये दो इन रिंग्स के साथ सब्सटीट्यूट होके इसने दे दिया electrophilic substitution reaction at the para position and we get malachite green, an important dye giving us a good shade of green. Diaryl methane, अब डायराइल वो था ट्राई एराइल, ये डायराइल मतलब दो इसमें हमारी बेंजीन रिंग्स हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो ऑरमीन ओ है, use for dyeing silk, wool, jute, paper and leather. आप देख रहे हैं कॉटन बहुत कम जगह में इसमें आएगी। ये है ऑरमीन ओ और ये इसका स्ट्रक्चर है। इसमें दो फिनाइल रिंग्स हैं, कैटेगरी हो जाएगी ये किसकी, basic, देखिए basic डाई क्योंकि नाइट्रोजन यहाँ प्रेजेंट है, double bond N H H C L, auramine O. Phthalein dyes, phenolphthalein आप सबने ही इस्तेमाल किया होगा, जो कि यूज करा जाता है as an indicator in acid base titrations. ये कलरलेस हो जाता है acidic सोल्यूशन में और basic में पिंक कलर देता है। फिनोफ्थलीन, ये इसका स्ट्रक्चर है फिनोफ्थलीन। ये Phthalein देखिए और ये है फिनॉल, थैलिक, ये Phthalein का C six H five C O H C O H हमारा थैलिक एसिड, तो थैलिक एनहाइड्राइड और डबल बॉन्ड ओ की जगह यहाँ आ गए पैरा पोजीशन से अटैच्ड दो फिनोलिक ग्रुप्स, इस तरह। Again we get phenolphthalein having a place in the category of phthalein dyes. अब इसके बाद हम देखें Xanthene dyes. कई जगह Xanthene dyes को Phthalein के साथ ही प्लेस करा गया है क्योंकि ओरिजिन उससे होता है, इसलिए रिलेटेड है Phthalein dyes से, क्योंकि इसका पेरेंट सब्सटेंस इन Dyes में क्या होगा हमारा Xanthene ये बनेगा। अब ये जो Xanthene है हमारा, ये Xanthene किस किस्म का होगा? ये Xanthene जो है, ये Xanthene का जो स्ट्रक्चर है वो क्या होगा, डाईबेंजो वन फोर पायरन, डाईबेंजो देखिए, ठीक है, वन फोर पायरन रिंग।
Examples इसके क्या है? इओसिन या fluorescein, laser dye. Rhodamine B ये यूज करा जाता है for staining fluorescent dyes. Rhodamine Ds जो Dyes हैं वो यूज होते हैं बायोटेक्नोलॉजी में, फ्लोरेसेंट माइक्रोस्कोपी में, फ्लो साइटोमेट्री में, etcetera. These are very important xanthene dyes. इसके अलावा इनको एलिसा में भी यूज करा जाता है, जो टेस्ट करे जाते हैं, और कोरिलेशन, फ्लोरेसेंट कोरिलेशन स्पेक्ट्रोस्कोपी में। ये है स्ट्रक्चर रोडामीन का, जो कि एक क्या है, Xanthene dye, xanthene skeleton, dibenzo one four pyran skeleton है, डाइबेंजो वन फोर पायरन स्केलेटन इसकी होती है। Phthalocyanine dyes जो हैं ये हाल ही हाल इसी सेंचुरी के शुरू में निकले हैं, in the, not in the 18th, in the 19th, 20 something. इनका स्ट्रक्चर जो है वो पोर्फिरिन वगैरह जो पिगमेंट्स हैं उनसे रिलेटेड है, और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट Phthalocyanine dyes में जो है वो है कॉपर थैलोसाइनिन। कहाँ यूज होता है इन Dyes का, ऐसे स्ट्रक्चर वाले Dyes का, क्योंकि हम क्रोमोफोर के आधार पर देख रहे हैं। Railway trains, organic photoconductors, electrophotography, यहाँ इनका यूज होता है। ये कलरेंट्स ज़्यादातर ब्लू ग्रीन या ऐसा पिगमेंट देने के लिए ऑटोमेटिव पेंट्स के फॉर्म में, प्रिंटिंग इंक्स में, और एज ब्लू या cyan dyes for textile and paper. काफ़ी लेटेस्ट डाई कह सकते हैं, 19 समथिंग के निकले हुए, ये सिंथेसाइज करे हुए। और इसमें जो है सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ जो दे रखा है वो दे रखा है वो है कौन सा हमारा डाई, वो हमारा डाई है कॉपर थैलोसाइनिन। ये अभी इसी सेंचुरी में जो है डिस्कवर हुए हैं, लेकिन इम्पोर्टेंट हो रहे हैं ये कलरेंट्स के फॉर्म में। तो हमने देखा Classification Dyes का, तो क्या था ये classification? Let's quickly go over it. Classification हमने देखा किस आधार पर, हमने देखा इस Classification को सबसे पहले on the basis of origin. Origin के बेसिस पर हमने देखा, तो ओरिजिन के बेसिस पर नेचुरल या सिंथेटिक। फिर हमने देखा नेचुरल बेसिस पर, Natural dyes भी किस किस किस्म के हो सकते हैं। Natural dyes हमारे हो सकते हैं those which are derived from plants, जैसे कि मैडर प्लांट से रेड कलर, Anthraquinone इसकी मोइटी होती है, इसका केमिकल इंडिगो प्लांट, इंडिगो से, या लॉगवुड जिससे हमें डीप पर्पल कलर मिलता है। ये सारे नेचुरल हैं।
फिर हमने देखा नेचुरल ही, लेकिन जो एनिमल्स से डिराइव्ड हो, कोकीनियल भी कहते हैं इनको, जिसमें टेरियन पर्पल और दूसरे टेरियन पर्पल जो कि इस तरह से ऐसे जो शंख जिसको बोलते हैं, जो ऐसे मरीन एनिमल्स होते हैं, उनसे डिराइव करा जाता है, प्रेडेटरी सी स्नेल्स हैं। और इसके अलावा कोकिनियल रेड डाई जिनसे मिलता है हमें, वो फीमेल कोकिनियल इंसेक्ट से। कार्माइन मिलती है, ये नीचे कार्माइन, ये इंसेक्ट हैं जो इस कैक्टाई के ऊपर कॉलोनी बना के रह रहे हैं, जिससे रेड कलर यूज होता है। ये फूड और कॉस्मेटिक्स में भी यूज करा जाता है। लैक इंसेक्ट से भी कलर मिलता है, लैक इंसेक्ट, केरिया लाका, ये सब नेचुरल हैं पर एनिमल ओरिजिन के हैं। और ये डाइड है हमारी एक वुलन ड्रेस विथ लैक। और मिनरल से भी हमें Natural dye मिलते हैं, मिनरल्स ओकर और मैलेकाइट। ये तो थे सारे नेचुरल। उसके बाद शुरू हुई कहानी synthetic dyes की, विलियम पर्किन ने शुरू करी 1856 में, और ये कहानी आगे बढ़ती चली गई। तो हम, हम इस बेसिस पर करते हैं ज़्यादातर, क्योंकि अब ज़्यादातर जो Dyes होते हैं वो सिंथेसाइज होते हैं, तो नेचुरल और सिंथेटिक हमने करा ओरिजिन के बेसिस पर। अब हम Classification सेकंड कैटेगरी पे आए, जिससे कि वो डायर्स जब डाई करते हैं कौन सी बॉन्डिंग उस पर हो, उस आधार पर डाई को क्लासिफाई किया जाता है। Acidic dyes, water soluble having acidic group, basic dyes again water soluble but having basic groups, mordant dyes जिसमें कि एक mordant या बीज की कुछ प्रक्रिया की ज़रूरत होती है, जिनको mordant या फिक्सिंग एजेंट कहते हैं, तब उस कपड़े को या उस सबस्ट्रेट को डाई किया जाता है, जिसमें कि एलिजरिन भी आता है मॉडर्न डाई में, जो कि मैडर प्लांट से एक्सट्रैक्टेड है, Natural dye है, पर डाइंग की विधि के हिसाब से मॉडर्न डाई की कैटेगरी में आता है। और अगर हम केमिकल Classification इसका देखेंगे तो यह हमारा फिर Anthraquinone Dyes में आएगा। direct dye जो कि डायरेक्टली यूज हो सकता है, direct dye, substantive dye, ionizable होते हैं direct dyes हमारे, हम्म, और इनसे हाँ, कॉन्गो रेड सबसे पहला डाई था जो कॉटन में डायरेक्टली बिना mordant यूज करे, जिससे हमने कॉटन को डाई करा। ingrain डाई जो उसी के अंदर डेवलप होते हैं, Azo Dyes आते हैं इस कैटेगरीज में। reactive dyes जहाँ की रिएक्टिव ग्रुप प्रेजेंस होते हैं, जो कि कॉटन फैब्रिक्स के डाइंग में काम आते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट हैं ये reactive dyes कॉटन फैब्रिक्स की डाइंग में, जिसमें जो अगर केमिकल हम ग्रुप के आधार पर देखें तो उसमें Azo, Phthalocyanine या Anthraquinone ये ग्रुप्स प्रेजेंट होते हैं। फिर आते हैं vat Dyes, जो कि vat में ल्यूकोफॉर्म में चेंज करके इनसे डाइंग करी जाती है, जिसमें Indigoid या एंथ्राक्विनॉइड ये दोनों केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट या क्रोमोफोर के आधार पर ये दोनों किस्म के Dyes वाइट Dyes हमारे कहलाते हैं। फिर disperse डाई जो कि इनसॉल्युबल होते हैं, और इसीलिए क्योंकि पानी में इनसॉल्युबल होते हैं या हाइड्रोफोबिक होते हैं तो ये सिंथेटिक फाइबर्स को के साथ उनको डाइंग के काम आते हैं, क्योंकि उसके साथ उसमें बहुत ही वीक van der Waals forces के साथ ही जुड़ते हैं। sulphur dyes जो सल्फर के माध्यम से जुड़ते हैं ल्यूको कंपाउंड में, इनकी प्रोसेस उसी तरह होती है। अभी पानी में इनसॉल्युबल होते हैं तो पहले सॉल्युबल ल्यूको कंपाउंड में चेंज करते हैं, उसके बाद ऑक्सीडाइज करके ये बहुत ही अच्छे फास्ट कलर्स देते हैं ऑक्सीडाइज्ड इनसॉल्युबल फॉर्म में। अभी Classification केमिकल नेचर के आधार पर Indigoid dyes, indigo ring, Anthraquinone dyes, anthraquinone ring, nitro dyes या Nitro nitroso dyes, तो उसी किस्म के इसमें प्रेजेंट होते हैं क्रोमोफोर, Nitro या nitroso, Azo dyes जिसमें क्रोमोफोर होता है हमारा Azo, जिसका उदाहरण हमारा कॉन्गो रेड भी है, जो कि एक कैटेगरी में आता है हमारे डाई की, direct dye कैटेगरी में। अल्फा नेप्थोक्विनॉन्स जो कि हमारे लॉसन जिसका एग्जाम्पल है, जो कि मेहंदी में पाया जाता है। फ्लेवॉन्स, इसमें बहुत सारे Natural dyes इस कैटेगरी में आते हैं, पीले कलर के जो Natural dyes होते हैं। Triphenyl methane dyes जिसमें आता है मैलेकाइट ग्रीन। इसी तरह डाई अराइल या डाईफिनाइल मीथेन Dyes जिसमें आता है औरमीन ओ, थैलील Dyes जिसमें आता है फिनोफ्थलीन, Xanthene Dyes जिसमें आता है रोडामीन, Phthalocyanine Dyes जिससे ट्रेन्स इत्यादि, इन सबको जो है कलर किया, यानी कलरेंट के फॉर्म में ज़्यादा यूज होता है, पर बहुत ही फर्म, बहुत मजबूत होता है, इसीलिए डाई कहते हैं, टिकाऊ होता है, परमानेंट होता है, टेम्पररी नहीं होता है। हम्म? तो कॉपर थैलोसाइनिन इसमें नेचुरल पिगमेंट्स जैसे हमारे होते हैं, पोरफायरिन रिंग वैसी होती है जैसे कि क्लोरोफिल या हीमोग्लोबिन इसमें होती है। So this is all about the classification of dyes. Thank you.